हाई फ्रेंट्स। मैं हाजिर हूँ आज आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ, मैं आपको बताऊंगी कैसे हम ब्लूबेरी से सॉस बनाए और मैं सॉस आपको दो तरीके का बताऊंगी एक आप यूज़ करके जल्दी खतम करियेगा और दूसरा मैं बताऊंगी कि आप काफ करते हैं इसकी प्यूरी बनाना मैंने ये हाफ केजी ब्लूबेरी ली है मैं इसकी प्यूरी बनान के लिए इसे अपने जार में डालूंगी और इसे अच्छी से पेस लूंगी अंगूर को अच्छी तरह से पेस लिया है अब मैं इसे पैन में डालकर गरम करूंगी सौस बना रहे हैं इसलिए हमने इसको च्छाना नहीं है ताकि इसमें फाइबर इसके अपने कंटेंट रहे मौझूद और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सेनेमन सॉस में थोड़ा स्वाद अच्छा है मैं यूज करूंगी थोड़ी सी काली मिर्च वन फोर्थ हो पाउडर थोड़ा सा हम जीरा का पाउडर भी डावेंगे और चिली फ्लेक्स भी यूज करेंगे और मैं इसमें थोड़ा सा नमग भी यूज करूंगी रॉक साल्ट का और बाद में हम गुड़ अड़ करेंगे थोड़ा सा मैं मिर्च का पाउडर वही चिली फ्लेक्स मैंने घर में बन और इसे हमें स्टर करते रहना है अब मैं थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दूँगी देखिए इसका कलर चीली फ्लेक्स के कारण चेंज हो गया थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा नमाग और अब हम अपने अंगूर के सिरप को पकने देंगे यह सास आप अपने ग्रीन अंगूर से भी बना सकते हैं थोड़ा पाउडर दो तरीका बताउँगी जब इस सास तैयार हो जाएगा उसके बाद तो चंत जागरी का यूज करेंगे पाउडर मैंने जागरी यूज की है आप चाहें तो चीनी भी यूज कर सकते हैं हम इसे 15-20 मिनट पकाएंगे धीमी आज में त्यारा सॉस तैयार हो चुका है देखिए अब मैं एड करूंगे इसमें 5 चौफ टाट्रिक एसिद या सिट्रिक एसिद आप कुछ भी डाल दीजे और या नीबू भी एड कर सकते हैं अब मैं इसे निकाल लूँगी सॉस का हाफ पोर्शन मैंने ये निकाल लिया है और आपको बताया था कि हाफ पोर्शन में मैं बताऊंगी क्या अपनाएगा ये देखिए मैंने कॉर्न स्टार्ट सेलरी डाला है ये हम एक चमच डाले हैं औ और इससे हमारे सीरफ काफी गढ़ा हो जाएगा सॉस और इसमें अलग सी शाइनिंग आ जाएगी कि यह ऐक हमारा तयार हो गया एक यह सॉस है और दूसरा वह काफी थिक हो गया है पर इस सॉस को आप जादे दिन नहीं रख सकेंगे और इस सॉस में अगर आप सोडियम बेंजोएट मिला देंगे और पोटेशियम मेटाबाई सल्फे तो ये आप साथ से आठ महिने रख सकेंगे अब मैं इसको भी निकाल दूँगी लाइए मैं इस सॉस में मिला दे रही हूँ सोडियम बेंजोएट और पोटेशियम मेटाबाई सल्फे इसे हम अच्छी तरह से मिला देंगे और ठंठा करके जार में रख देंगे तब ये 5 से 6 महिने हमारी सॉस खराब नहीं होगी और इस सॉस को आप 2 से 3 दिन फ्रिज में रख के यूज़ कर सकते हैं इस सॉस का आप यूज़ कर सकते हैं कौन स्टार्च मिला के जब आपको जरूरत हो तो कौन स्टार्च मिला के ऐसे बना लेजे और आप अपनी किसी भी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं एक मैंने देखे इसका जैम बनाया है जैम का कलर बहुत डार्क है क्योंकि इसमें मैंने जागरी का यूज़ अधिक किया था आजकल मार्केट्स में तो सौस काफी एबलेबल हैं और आप इसे आसानी से खरीज सकती हैं पर हेल्थ को ध्यान में रखते हुए अगर आप फूट के सौस खुद बनाएंगी और अपने बच्चों को फूट्स खिलाने की आदर डालेंगी अगर आपका बच्चा फूट ना खाता हो तो आप इस तरह के सौस बना कर रखिए और पास्ते में या बाकी चीट जैसे हैं ब्रेट्स हैं इंग में यूज़ करके बच्चों को दीजिए एक जैम की रेसिपी भी मैंने दी है आप खुद घर में जैम बनाएएं क्योंकि आजकल मार्केट में तो हम जैम, फूट्स, जूसस सब अब लेबल हैं पर वो उतने हेल्दी नहीं होतें मैंने अपनी रेसिपी को अकसर हेल्थ को ध्यान में रखते हुए आपको बताने की कोशिश की है अगर उसमें कोई कमी रहे तो आप जरूर मुझे कमेंट कीजिएगा ताकि मैं और अच्छा बनाने की कोशिश करूँ मैंने आपको दो तरीके से सॉस बनाना बता दिया अगर आपको हमारे अंगूर फे सॉस बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा नेक्स्ट रेसिपी के साथ फीर आऊंगी थैंक यू